हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे सीसीएस यूनिवर्सिटी मेरठ के MA sociology third semester course eleven social problems in India unit first का टॉपिक है वीकर सेक्शन से related S C S T and O B C के बारे में। इसके लिए हमने कुछ एम सी क्यूज़ तैयार किए हैं, बस उन्हीं की चर्चा करते हैं। Let's start. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जनजाति नहीं है? जैसे जनजातियों के बारे में इसमें पढ़ते हैं तो निम्न में से कौन सी जनजाति नहीं है? गोंड, कोरकू, भोटिया, ये सारी की सारी जनजातियाँ हैं, जबकि यादव जनजाति नहीं है। अभी डिस्कस नहीं करेंगे, केवल क्वेश्चंस करने हैं। निम्न में से कौन सा जनजातीय पन का सूचक नहीं है? तो ये है उच्च प्रौद्योगिकी। अस्पृश्यता अपराध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? ये 1955। नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये है 1976। अब आगे चलते हैं। अनुसूचित जाति एवं जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम, ये 1989 में अनुसूचित जाति, जनजाति एवं अन्य पिछड़े वर्गों के गरीबी रेखा के नीचे अपना जीवन यापन करने वाले व्यक्तियों को क्या कहा जाता है? तो वो दलित कहा जाता है। निम्न में से कौन सी जनजाति की विशेषता नहीं है? बाकी सभी जनजाति की विशेषताएं हैं विशिष्ट नाम, निश्चित भूभाग, बहिर्विवाह, गोत्र। धार्मिक कर्मकांडों का अभाव, ये जनजाति की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट is, किस विद्वान ने जनजातियों को पिछड़े हिंदू कहा? तो ये है इसका आंसर घुरिये। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी समस्या दलितों की नहीं है? रोजगार में अधिक प्रतिनिधित्व, ये दलितों की समस्या नहीं है, बाकी सभी दलितों की समस्याएं हैं। नेक्स्ट, दलितों की निम्न में स्थिति, निम्न स्थिति का कारण अस्पृश्यता के परिणाम स्वरूप इन हजारों वर्षों से लगे प्रतिबंध रहे हैं। तो ये बात पूरी तरह से सत्य है। दलित के प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति आय राष्ट्रीय औसत आय से काफी कम है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। दलितों में साक्षरता दर राष्ट्रीय साक्षरता दर से अधिक है, ये बात सत्य नहीं है।
कौन सी जनजाति मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश में निवास करने वाली नहीं है? तो भील, कोरकू और गोंड सभी मध्य प्रदेश में निवास करती है और भोटिया मध्य प्रदेश में निवास नहीं करती है। किस विद्वान ने जनजातियों का आर्थिक आधार पर वर्गीकरण किया? तो यह है मजूमदार। नेक्स्ट है, मजूमदार एवं मदान ने जनजातीय समस्याओं को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया? तो वो तीन श्रेणियों में विभाजित किया। कौन सी समस्या जनजातीय विकास के मार्ग में अवरोध उपस्थित कर रही है? तो ये सारी की सारी जनजातीय समस्याएँ हैं जो इनके विकास के मार्ग में अवरोध पैदा कर रही हैं। कौन कौन सी? मद्यपान व नशावृत्ति, शिक्षा का अभाव, विवाह संबंधों में बिखराव। नेक्स्ट आता है, जनजातियों में निर्धनता के लिए कौन सा कारण उत्तरदायी है? तो सभी दुर्गम निवास स्थान, परंपरागत कृषि, जलवायु और मौसम की प्रतिकूलता, ये सभी जनजातियों की निर्धनता के कारण है। कौन सा कारण जनजातियों में ऋणग्रस्तता के लिए उत्तरदायी है? तो यह है निर्धनता एवं भुखमरी। नेक्स्ट आता है, कौन सी जनजातीय समस्या सामाजिक सांस्कृतिक सामंजस्य से संबंधित है? तो ये सभी नवीन संस्करण का उदय, द्विभाषा की समस्या, वस्त्र विवाद। कौन सी पिछड़े हिंदू वर्ग की समस्या नहीं है? पिछड़े वर्गों की समस्या नहीं है। तो साक्षरता में अग्रणी स्थान पिछड़े हिंदू वर्गों की समस्या नहीं है, बाकी तीनों इसकी समस्या है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन नेट में भी बहुत बार आता है। तो यह है अस्पृश्यता निवारण। नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? 1976। ये पीछे भी आया था क्वेश्चन। लोकसभा के कुल 542 स्थानों में से किस, कितने स्थान अनुसूचित जातियों के लिए सुरक्षित हैं? तो ये है 79। लोकसभा के कुल 542 स्थानों में से कितने स्थान अनुसूचित जनजातियों के लिए सुरक्षित हैं? यहाँ पर अनुसूचित जातियों के लिए सुरक्षित कितने स्थान? 79। और यहाँ पे अनुसूचित जनजातियों के लिए सुरक्षित स्थान 40।
आगे बढ़ते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अनुसूचित जातियों, जनजातियों, अनुसूचित जनजातियों व जातियों के शैक्षिक और आर्थिक हितों की रक्षा और उनका सभी प्रकार का शोषण तथा सामाजिक अन्याय से बचाव की व्यवस्था का प्रावधान है? तो ये अनुच्छेद 49 में है। नेक्स्ट चलते हैं, जनजातियों द्वारा स्थानांतरण पर आधारित खेती किसे कहते हैं? स्थानांतरण मतलब एक जगह से उठा के फिर दूसरी जगह, फिर तीसरी जगह, अलग अलग स्थानों पे की जाने वाली खेती को क्या कहते हैं? झूम खेती कहते हैं और दया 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 खेती भी कहते हैं। ये दोनों एक ही नाम है, बस इन दोनों का एक मीनिंग है, दो नाम है। झूम खेती, झूम खेती किसको कहते हैं कि आदिवासी जो लोग थे वो जंगलों को काट के जो पेड़ वहाँ पर बच जाते थे उनमें आग लगाते हैं। आग लगाने के बाद जो एरिया उनका बचता है उस पर खेती करते हैं। खेती करने के बाद तीन चार वो फसलें वहाँ से लेते हैं। उसके बाद वो वो दूस, जंगल का दूसरा स्थान इसी तरह से देखते हैं और उसको साफ करते हैं, जलाते हैं और फिर से वहाँ पे दो तीन फसलें लेते हैं। इस तरह से वो जंगलों को भी खराब कर रहे हैं, नष्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है दलित शब्द संस्कृत से संस्कृत से लिया गया है, जिसका अर्थ है पिसा हुआ, कुचला हुआ, रोंदा हुआ, टुकड़ों में टूटा हुआ, उपयुक्त सभी। दलित शब्द के बारे में, दलित शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ज्योतिबा ज्योतिराव फुले ने 19वीं शताब्दी में भूतपूर्व अस्पृश्यों के स्वर्ण हिंदुओं द्वारा उत्पीड़न के संदर्भ में किया था। इसमें कुछ बातें और जोड़ देते हैं। भारतीय समाज व संस्कृति को जनजातियां निराली छवि प्रदान करती हैं। भारत में 532 जनजातियां निवास करती हैं। इनकी जनसंख्या कुल जनसंख्या का लगभग, हमारे देश की जो कुल जन, जनसंख्या है उसका सेवन प्रतिशत भाग जो है वो जनजातियां हैं। जनजातियों को वन्य जाति, आदिवासी, आदिम जाति, गिरिजन आदि भी कहा जाता है। भारत सरकार के अधिनियम 1935 ईस्वी में भी पिछड़ी जनजातियों का संदर्भ मिलता है। भारत सरकार के आदेश के अंतर्गत तेरहवीं अनुसूची के अंतर्गत असम, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रांत, मद्रास तथा बम्बई के कुछ को कुछ जनजातियों की कुछ जनजातियों को पिछड़ी जनजातियों की श्रेणी में रखा गया। और जनजातियों को पिछड़े हिंदू किसने कहा? घुरिये ने कहा। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस उठाए हुए इस चैप्टर में से। इसी के साथ धन्यवाद।